हेलो स्टेरेंट्स आप देख रहे हैं प्लेविद केमिस्थी तो बच्चो अब जिस कोश्चन को हम डील करने जा रहे हैं वह कोश्चन को सा है 11.12 तो बच्चो यह इस कोश्चन को देखते हैं यू अर गिवन बैंजीन कंसेंट्रेट एस्टो एस फोर एंड एन्वेच राइट दा इक्वेशन फॉर दी प्रिप्रेशन और फिनॉल यूजिंग दीज रीजेंट्स क्या बनाना है बच्चो यहां पर ध्यान दीजेगा हमें किसकी फ्रमेशन करनी है फिनॉल की और रीजे यहां अको एन्वेच और हमें इस रीजेन के द्वारा बनाना है बच्चो फिनॉल यह हो गया आपका फिनॉल का इस्टॉक्चर बच्चो हमें जो फ्रमेशन करनी है किसकी करनी है किनुल की तो सबसे पहले क्या किया जाए पहले हम लोग बैंजीन से रियक्सन कराते हैं H2SO4 की इससे क्या होगा इससे होगा सलफोनेशन तो यह कैसा दिया गया है कंसंट्रेट इससे क्या बनेगा इससे जो फॉर्मेशन होगी यहां पर बनेगा बच्चो SO3H प्लस S2O और यह क्या बना इसका नाम है बैंजीन सलफोनिक एससेट क्या बन जाए बच्चो बैंजीन सलफोनिक एससेट बन जाए जब कंसंट्रेट S2SO4 से रियेक्शन कराएंगे तो बैंजीन सलफोनिक एसेट बन जाता है और देखे यह कैसे बना बच्चो इस S2SO4 को आप जब बैंजीन से रियेक्शन करा रहा है तो यहां लिए हमने हैच और इस S2SO4 को S2SO3H लिग लिजे यहां से S2O रिमूब कर दीजे और S3H का अटेच्चमन देदीजे तो क्या बन जाएगा बैंजीन सलफोनिक एसीड बन जाए अच्चो अब सेकेंड स्टेप में इसके सेकंड स्टेप को देखते हैं बच्चो इस बेंजीन सफोनिक एसीड में यह क्या हो गया एक है अब इसमें हम डाल देते हैं बेस multiplication करे क्या बना आएगा बच्चो तो जब बेस से reaction करेंगा तो किसकी formation करेंगा salt की तो यह देखें यहां बन जाएगा SO3N plus S2O निकल जाएगा तो यह क्या बन गया यह बना sodium बैंजीन सल्फोनेट क्या बनगे बच्चो sodium बैंजीन सल्फोनेट की formation हो गई और यह क्या बना salt अब इसके बाद बच्चो इस salt की reaction फर्दर हम करा देते हैं SO3N इसकी फर्दर reaction किससे करा दें एन ने ओ एस है इससे reactor के क्या बना देगा यह बनाएगा बच्चो sodium phenoxide किसकी formation हो जाएगी sodium phenoxide की हो जाएगी यहां बन जाएगा बच्चो sodium phenoxide sodium phenoxide की इसके बाद बच्चो फोर्ट स्टेब में और यहां क्या निकल जाएगा यहां से ठीक बच्चो और यह बना लेगा sodium phenoxide और इस sodium phenoxide से हम क्या बना लेंगे phenol तो यहां क्या जाएगा यहां पर हम लोग acid के साथ reaction करा देते हैं यहां फर बच्चो डाइल्यूट acid के साथ हम reaction करा देते हैं तो यह देखिए यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा आपका phenol plus NaCl यह बन गया बच्चो phenol देखिए इजली गिवन रिजेंट से हमने किसकी formation कर दी phenol की तो फर्स स्टेप में हमने क्या क्या हमने S2SO4 की reaction करा कि क्या बना दिया की reaction जब आप डाइलूट SCL से कराएंगे तो यह फाइनली क्या बन जाएगा phenol बन जाएगा बच्चो और हमें क्या बनाता हमें phenol की formation करनी थी बच्चो तो इस question को हमने complete कर लिया फिर मिलेंगे नए question के साथ थैंक यू